आज जिस शिक्सियत का जिकर हम अपनी वीडियो में करने जा रहे हैं, उनका नाम है मुईत हसन पीरजादा असलाम अलेकुम, पाकिस्तान बाइग्रफी चैनल में आप सब को खुशाम दीद मुईत हसन पीरजादा एक पाकिस्तानी बर्दानवी सियासी मुबसर, जियो स्ट्रेटेजिक तज्याकार और टेलेविजिन न्यूस सहाफी हैं वो 92 न्यूस पर हार्ट टॉक के नाम से एक प्रोग्राम की मेजबाने करते हैं उन्होंने बहुत से मुक्तलिक मुमालक के बहुत से स्यासत्दानों के इंटर्वियूस किये हैं और कौमी अखबारात के लिए कौलम लिखे हैं आहिए ब बात करते हैं मुईत हसन पीरजादा की जाती زिंदगी के बारे में मुईद हसन के चार बेहन भाई हैं जिन में से एक बेहन और दो भाई हैं डॉक्टर गुलाम महयुदीन पीरजादा इनके वालिद हैं जो के असल में स्रीनगर से हैं इनको आजाद कश्मीर में मीरपूर के सबसे कदीम तबीब के साथ साथ पहले डॉक्टर के तौर पर सराहा गया है 1967 में मंगला डैम की तामीर के बाद शहर एक नई जदीद बस्ती के तौर पर दुबारा सामने आने के बाद मीरपूर में एक आला तालीम याफता तीबी माहिर के तौर पर उबरे आई अब नज़र डालते हैं मुईद पीरजादा के केरियर पर पीरजादा ने इलामा इकबाल मेडिकल कॉलिज लाहॉर से M.B.B.S किया और इसके बाद C.S.S. के इमतिहान में सतारवी पुजीशन हासल की इन दिनों वो यूट्यूब पर वी लॉग कर रहे हैं जिसमें रोज मरा की बुनियात पर उबरते हुए मौजूदा स्यासी हालात का गहराई से तज्जिया करते हैं उन्होंने वक्त नियूज के साथ काम किया और टुनाइट विद मुईत पीरजादा शो की मिजबानी की वो पीटीवी नियूज में डिरेक्टर बराए आलमी अमूर और मवात के सरवरावी रह चुके हैं और मशूर टॉक शो सोचता पाकिस्तान एक प्रोग्रेम की मिजबानी भी की जिसमें उन्होंने कौमी, अलाकाई, सियासतदानों, तज्जिया कारों और पॉलिसी साजों के साथ समाजी और तालीमी मिसाइल का भी जिकर किया उन्होंने दुन्या न्यूस टीवी चैनल के साथ बतौर डाइरेक्टर वर्ल्ड अफियर्स काम किया और करंट अफियर्स टॉक शो दुन्या टुडे की मिजबानी की उन्होंने दुबई में मुकीम इलाकाई अखबार खलीज टाइम्स के लिए भी लिखा इनके कॉलम बड़े पाकिस्तानी अखबारात जैसे डॉन, दी न्यूस इंटरनेशनल, डेली टाइम्स, फ्राइडे टाइम्स और ब्लॉग्स में शाया हो चुके हैं उन्होंने कौमी और बेनुलक्वामी कॉन्फरेंसों, सेमिनार्ज और पॉलिसी वर्क्शॉप्स में शिर्कत की हैं और प्राइम इनिस्ट्रिल एजुकेशन टास्क फोर्स के रुकन भी रह चुके हैं जिसने ब्रिटिश काउंसल के साथ मिलकर नेक्स जनरेशन रिपोर्ट त्यार की थी उन्होंने इसलामाबाद पॉलिसी रिसर्च इंस्टिट्यूट आई पी आराई में पॉलिसी पेपर्स का हिस्सा डाला और पैक मैगजीन के लिए कई पॉलिसी पेपर्स भी लिखे हैं वो गवर्नेंस और पॉलिसी एडवाइजर्स के एक्जेक्टिव डाईरेक्टर हैं जो मीडिया, गवर्नेंस, सेहत की पॉलिसी, तरकियाती तन्जीमों और कॉर्परेट इदारों को मिशावरती खिद्मात फराहम करते हैं पीर जादा आप 92 न्यूस पर प्रोग्राम हार्ट टॉक की मिजबानी कर रहे हैं एक टीवी सहाफी के तौर पर उन्होंने पाकिस्तानी और गेर मुलकी नामवर शक्सियात के इंटर्व्यूस किये हैं जिन में बेनजीर भुटो, डेविट कैमरॉन, हामिद करजई, महमूद अब्बास, विलियम डेलरंपल, जस्वन सिंग, रिचर्ड हालब्रोक, माइक मॉलन और बरतानवी सियासदान जॉर्च गेलवे शामिल हैं उन्होंने अमरीका और पाकिस्तान के दर्मयान, स्ट्रेटिजिक डायलॉग के साथ-साथ, हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दर्मयान होने वाले कई मुझाकरात का आहाता किया है, जिसमें 2006 में हवाना में गेर वाबस्ता सरबराही इगलास में, हिंदुस्तानी वजीर मनमोहन सिंग के साथ पाकिस्तान के साबिक सदर प्रवेज मुश्रफ की मुलाकात भी शामिल है। उन्होंने वादिय सववात में पाकिस्तानी फौजी कारवाई और 2009 में आईडी पी के बहरानों का आहता किया। सितंबर 2009 में N.W. पीटरसन अपने प्रोग्राम में नमुदार हुए और इस बात की तरदीद की के अमबीकी सेक्योरिटी कंपनी ब्लैक वाटर पाकिस्तान में काम कर रही है। एक दावा जो जैनवरी 2011 में लाहोर में रेमिन एलन डेविस की हरासत के बाद घलत साबित हुआ। जब पीर्जादा एक तक्रीब को मौतदल कर रहे थे जिसमें अमरीकी वजीर खारजा हेलरी कलिंटन ने 21 अक्तूबर 2011 को इसलामाबाद के सेरीना होटल में पाकिस्तानी सिवल सोसाइटी के नوجवान कारकुनों और कारोबारी अफराद से मुलाकात की तो एक तालिब इल्म पीर्जादा ने अक्तूबर 2009 में टीवी एंकर्स के साथ क्लिंटन की पहली मुतनाज़े पेशी को भी मौतदल किया था जब उन्होंने रिमार्क्स दिये थे कि अगर पाकिस्तानी केरी लोगर बिल की मदाद नहीं चाहते तो इन्हें धिटाई से इसे मुस्तरत कर देना च वक्त वो एक काम्याब यूट्यूब चैनल चलाते हैं जहां वो असरी स्यासी और समाजी पेशरफ्ट पर बाकाइदगी से बात करते हैं और अपने तज्जिये शेयर करते हैं मुईद पीरजादा पाकिस्तान में एक मुम्तास स्यासी मुबस्र, टीवी एंकर, कालम निगार और बाएसर ब्लॉगर हैं वो हकूमत और पबलिक सेक्टर की एहम तर्जीमों को मवासलाती हिकमत अमलियों पर मशवरे देते हैं और प्लिसी और गवरمن्न ते मुद्लिक अमूर पर मशीर के तोर पर बेनलग मामी इदारों के साथ कांप कर चुकी हैं चुंके डॉक्टर मुईत पीरजादा के वालिद खुद भी डॉक्टर थे तो वो डॉक्टर मुईत पीरजादा को एक काडियक सर्जन के तौर पर देखना चाते थे। लेकिन इनकी वालदा नजमा जोके समाजी कारकुन थी उन्होंने हमेशा इनकी होसला अफजाई की। चुनाच्छे अपनी वालिद की खुआश को पूरा करने के लिए वो सर्जन बन गए। लेकिन सेंट्रल सुपीरियर सर्विसिस में शामिल होने के फौरण बाद ही वो वहाँ से चले गए। सेंट्रल सुपीरियर सर्विसिस जॉइन करने के बाद ही वो अपने आपको बहुत घुटन में महसूस करते थे। कॉलंबिया युनिवर्सिटी में बेनुल अक्वामि तालुकात और बाद में लंदन स्कूल आफ एकनॉमिक से कानून की तालीम हासिल की। कम सफर के रास्ते का ताकुब इन्हें मिशावरत तक ले गया और आखिर कार वो मीडिया की फील्ड में आ गए। इनके वालदेन दोनों सरी नगर से कश्मीरी तार्कीने वतन थे जबके इनके वालद पीरजादा जीम दीन जिनाक के दो कौमी नजरिये के जनूनी मानने वाले थे और इन्हें सरी नगर की सड़कों पर शेख अबदुल्ला के दस्तों की पिटाई का सामना करना पड़ा मुहम्मद अमीन गनी कभी शेख अब्दल्ला के करीबी दोस्त और मौतिमत थे। तक्सीम हिंद के खिलाफ वालिद अपने शौक के तहत एक मेडिकल डॉक्टर के तौर पर कुछ अरसे के लिए पाक फौज में भी शामिल हुए थे। दादा की शादी जम्मो के मुस्लिम रहनुमा गुलाम अबास के खांदान में हुई थी। अजाद कश्मीर के पहले सदर अपनी एहलिया के दबाओं में हिचकचाते हुए हिजरत कर गए। और जब गुलाम अबास की भांजी नजमा की शादी डॉक्टर पीर जादा से हुई तो वो अकाउंटेंट जनरल आजाद कश्मीर थे। दोनों मर्दों के शदीद तोर पर मुतजाद अकाइद और नजरियात ने सियासत और तारीख के बारे में इनके एहसास के बारे में मुईत के अपने ख्यालात की वजाहत की। एक टेलेवियन एंकर के तोर पर मुईत प एबी एन, तुर्क रेडियो और टी आर्टी और कई दीगर बैनुलक्वामी मीडिया प्लैटफॉर्म्स पर नमदार होते हैं। उन्होंने हकूमत और कॉर्परेट सेक्टर दोनों के लिए मुक्तलिफ पॉलिसी इशूस पर कई कौमी और बैनुलक्वामी सेमिनार्स और को भी मौत दिल किया है। वो ब्रिटिश काउंसल अफ पाकिस्तान के जेरे इतमाम एजुकेशनल टास्क पोर्स का हिस्सा थे। अले फिलैन महम के सफीर थे। इंतखाबी अमल पर के सिटीजन ग्रूप के रुकन हैं और यूएस एड जॉन स्नो इंस्टिटूट पांडेशन, लीड्स के लिए मुशावरती असाइमेंट्स इंजाम दे चुके हैं। पाकिस्तान, इंटरमीडिया, FNF, ब्रिटिश अमरीकन टोबैको, NDU, फ्रेडरिक एबरट, कॉमन वेल्स सेक्टरी टौवर, प्लैनिंग कमिशन आफ पाकिस्तान समेथ दीगर इदारो का हिस्सा रह चुके हैं। पीरजादा को पाकिस्तान, हिंदुस्तान, बरतानिया, अमरीका और दुनिया भर में बैनुल अक्वामी कॉन्फरेंसों और सेमिनार्स में मुकाले पेश करने और तक्रीर करने के लिए मदू किया जाता है। वो ब्रिटिश फॉरण आफिस के ज जॉर्च टाउन, कॉलंबिया, नेशनल डिफेंस युनिवरसिटी, लाहूर युनिवरसिटी जैसे ममताज युनिवरसिटियों के तलबा और फेकलिटी से बात करने के लिए मदू किया जाता है। वो धिंक टैंक्स और पॉलिसी इंस्टिट्यूट के मंजर नामे पर भी एक फाल शरीक रहे हैं। उन्होंने उनाइट स्टेट्स इंस्टिटूट ऑफ पीस, सस्टेनिबल डिफेल्प्मेंट पॉलिसी इंस्टिटूट, जन्ना इंस्टिटूट, फॉरेंड सर्विसेज अकैडमी, सिवल सर्विसेज अकैडमी, नैशनल स्कूल अफ पॉब्लिक पॉलिसी, फॉर्मन क्रिस्टिन कॉलेज उनिवर्सिटी और पाकिस्तान और भारत के दीगर इधारों में खिताब किया है। इनके टेलिविजन प्रोग्राम, आवाज टीवी, पीके पॉलिटिक्स, जैम टीवी और दीगर वेब पॉर्टल्स जैसी वेब साइट्स पर पॉलिए उनिवर्सिटी निव यॉर्क में इंटरनेशनल फाइन्स और एकनॉमिक पॉलिसी की तालीम भी हासिल की है। तो नाजरीन ये ती डॉक्टर मूीत पिरजादा की सवाने हयात। उमीद है आपको हमारी बागी वीडियो की तरह ये वीडियो भी पसंद आई होगी अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक और शेयर करना मत भूलें। साथी साथ हमारी चैनल पाकिस्तान बाइगरफी को सब्सक्राइब भी कर दें और बैल आइकन को ख्लिक करना मत भूलें ताकि आप हमारी हर नई आने वाली वीडियो से मुस्तफीत ह हो सकें बहुत शुक्रिया